new Baleno 2022 तेईस का माइलेज तो मिलता ही है, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ प्रीमियम फीचर्स मिलते हैं जो कि इस गाड़ी को कुछ खास बनाते हैं और आपको जरूर अट्रैक्ट करेगी। यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल रहा है 360 डिग्री कैमरा मिलता है। जी हाँ फ्रेंड, चार कैमरे इंस्टॉल किए गए हैं जिससे कि पूरी गाड़ी आपको अंदर केबिन के बैठे बैठे ही दिख जाएगी। इसके अलावा हेडअप Display यानी कि HUD का फंक्शन है, जहां पर आपको हाई स्पीड गाड़ी अगर आपकी चल रही है तो आप सामने Display एक निकलेगी जहां से आप जो है स्पीड, फ्यूल और टाइमिंग वगैरह सब कुछ देख सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है गाड़ी के अंदर 9 इंच का car Android Auto car play मिल जाता है, जो कि आपकी गाड़ी को और भी ज़्यादा और डैशबोर्ड को और ज़्यादा प्रीमियम बनाता है। और यहाँ पर जो है आपको आर्कमिज के साउंड मिल जाते हैं, चार स्पीकर प्लस दो ट्यूटर मिल जाते हैं, एयरबैग मिल जाते हैं, काफ़ी कुछ यहाँ पर जो है हील असिस्ट मिल जाता है। इसके अलावा जो है एलोय व्हील और chrome वर्क जो है काफ़ी अच्छे से किया गया है, जहां पर आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूं। बिल्कुल आप बने रहिए हमारे 4tyrethecarreview channel के साथ में। बिल्कुल यहाँ पर जो है मैं लेके चलता हूँ आपको गाड़ी की ओर, करते हैं full car review. बिल्कुल आप मेरे साथ में बने रहिए। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और थोड़ा सा शेयर कर दीजिए अपनों में जिनको भी गाड़ी लेनी हो मारुति सुजुकी nexa की, तो प्लीज़ वो जो है इस वीडियो को जरूर कंसिस्ट करेंगे। ठीक है, तो आपको मैं लेके चलता हूँ वीडियो की ओर। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं गा-, गाड़ी के आउटर पार्ट की, फिर बात करेंगे अंदर के। बहुत ही प्रीमियम है और बिल्कुल आपको पसंद आने वाली है गाड़ी यहाँ पर की। तो यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको, देखिए यहाँ पर जो है chrome वर्क की बात करें तो काफ़ी अच्छे से किया गया है, लेकिन उससे पहले अपन चलते हैं, अ, लाइट्स की। यहाँ पर लाइट्स की बात करेंगे तो एलईडी डीआरएल्स दिया गया है जो कि आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर, और एलईडी ही टेल लाइट्स है और एलईडी फॉग लैम्प दिए गए हैं और एलईडी हेडलाइट्स दी गई हैं। हेडलाइट्स कुछ ज़्यादा ही अच्छी हैं, बिल्कुल आप ये डे में है इसलिए कुछ दिख नहीं रही है, बिल्कुल नाइट में अगर देखोगे तो काफ़ी प्रीमियम है, एलईडी टाइप में जो कि काफ़ी अट्रैक्ट करती है। इसके अलावा यूवी कट ग्लासेज है नेक्स्ट टायर के, यहाँ पर एलईडी डीआरएल्स है, नेक्स्ट वेव के ग्रिल्स विद chrome है फिनिशिंग के साथ में, फॉग लैम्प chrome गार्निश दिए गए हैं, chrome प्लेटेड डोर हैंडल्स दिए गए हैं और सामने की ग्रिल्स अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़बरदस्त आपको देखने को मिल रही है, और प्रोजेक्टर हेड लैम्प्स दिए गए हैं यहाँ पर। ठीक है, आर सिक्सटीन के इसके टायर है और एलोई आप देख सकते हैं एक सौ पचानवे पचपन आर सिक्सटीन दे, देख लीजिए, टू प्लेस और रेडियल टायर है यहाँ पर। और इसके अलावा डोर, डोर देखें तो यहाँ पर देखिए बॉडी, अ, बॉडी कलर में ओ आर बी एम है यहाँ पर, उसके नीचे कैमरा लगा हुआ है और टर्न इंडिकेटर, अ, ओ आर बी एम के अंदर ही है बिल्कुल। इसके अलावा हैंडल्स देखेंगे तो कीलेस एंट्री है यहाँ पर देखिए, और कार्ड एंट्री है, बिल्कुल आप जो है यहाँ पर, अ, कीलेस एंट्री कर सकते हैं। गाड़ी के अंदर बैठते हैं तो आगे आपको देखने को मिल रहा है कि फुल क्रूज कंट्रोल के साथ में स्टीयरिंग है आपकी यहाँ पे। ठीक है, इसके साथ में यहाँ पर देखिए कुछ फीचर्स दे रखे हैं जो कि काफ़ी अच्छे आपके जो प्रीमियम फीचर्स है उनको यहाँ पर बताया गया है। ये यहाँ पर देखिए ये ए ऑटो दे रखा है यहाँ पर और, अ, हिल असिस्ट दे रखा है। इसके अलावा HUD का फंक्शन है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, व्यू का फंक्शन है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं HUD वाले फंक्शन की। तो HUD वाला फंक्शन जो है ना, इसको दबाते ही जो है ऊपर देखिए डैशबोर्ड के ऊपर एक Display निकल के आती है। ये Display जो है कुछ इस तरह की देखने को मिल रही है, आप देख लीजिए ऊपर देखिए ये निकल के आती है, बिल्कुल अच्छी प्रीमियम लुक में देखने को मिल रही है आपको यहाँ पर देखिए। और ये कुछ अलग ही कुछ मतलब ये एक्स्ट्रा फीचर्स है जो कि आपको जो है अलग अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि ये डिस्प्ले जो है ना आपको यहाँ पर निकलते ही इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कि माइलेज देखने को मिलेगा, यहाँ पर टाइमिंग देखने को मिलेगा और जीरो जीरो का मतलब है स्पीड अभी जीरो है इसकी, ठीक है। तो ये HUD बटन से निकल के आती है। इसके अलावा आप यहाँ पे जो डोर कोई खुला हुआ है तो वो भी देखने को मिल जाएगा, कितना फ्यूल है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये HUD वाला है और हाई स्पीड में गाड़ी है आपकी तो आपको गर्दन इधर उधर नहीं करनी है, नजरें कहीं आपको चुरानी नहीं है, बिल्कुल सामने देखिए और गाड़ी चलाते रहिए और बिल्कुल आपको डिस्प्ले के अंदर सब कुछ देखने को मिल जाएगा। इस फीचर की एक खास बात यह है कि ये सिर्फ आपको ही नजर आएगा, सामने वाले को कुछ भी नजर नहीं आएगा, उसको तो लगेगा ही नहीं कुछ है कि नहीं है, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है और बिल्कुल किसी को भी नजर नहीं आएगा, जो इसके सामने बैठेगा उसको ही नजर आएगा। इसके अंदर एक फीचर है बिल्कुल रिफ्लेक्शन वाला, गाड़ी के अंदर की साइड जो है उल्टे टाइप में जो है ये रिफ्लेक्ट करता है और इस मिरर के अंदर जो है वो रिफ्लेक्ट कर जाता है, सीधे होकर हमें दिख जाता है। इस तरह से कुछ फंक्शन है। अगर इसकी जरूरत नहीं है तो आप जो है इसको बंद भी कर सकते हैं। उड वाला जो बटन है इसको बंद कर दीजिए और ये अंदर चले जाएगा और नॉर्मल आपका बन जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसके व्यू वाले बटन की। यहाँ पर व्यू वाला बटन जैसे ही दबाते हैं तो आपकी जो 9 इंच की एंड्रॉयड कार ऑटो प्ले है इसके अंदर देखिए आपकी पूरी गाड़ी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर इस गाड़ी को आप लेफ्ट राइट या फिर पार्किंग में फ्रंट कैमरे से बैक कैमरे से सब कुछ आप देख सकते हैं। अगर 360 वाले पे क्लिक कर देते हैं इस तरह से तो पूरी गाड़ी के चारों तरफ का कैमरा आपको देखने को मिलेगा कि चारों तरफ क्या है क्या नहीं है। ये गाड़ी जो है आपको बता दूं कि नए ये 360 डिग्री के अंदर आप देख रहे हैं कि पहले जो है महिंद्रा की X U V seven W I थी, उस वो ज़्यादा लोगों ने पसंद करी थी, 360 डिग्री कैमरे फुल लोडेड थी वो भी, इसको भी फुल लोडेड किया गया है। और बलेनो जो है nexa की सबसे ज़्यादा अच्छी गाड़ी बनने वाली है, लोग इसकी ओर ज़रूर प्रीफर करेंगे और ज़रूर अट्रैक्ट होंगे, क्योंकि बलेनो पहले से ही सबकी पसंद थी, लेकिन अब ये फुल्ली लोडेड आ चुकी है और फीचर्स से फुल लोडेड है बिल्कुल यहाँ पर, ठीक है। तो ये चार चारों कैमरे जो है मैं आपको बता दूं कि कैमरे कहाँ कहाँ लगे हुए हैं। राइट साइड जो मिरर है उसके नीचे लगा हुआ था, आगे की ग्रिल में लगा हुआ है और लेफ्ट हैंड साइड वाले इसमें लगा हुआ है मिरर में, और फिर बैक साइड में आपके जो पीछे की डिक्की है उसके डोर के अंदर लगा हुआ है, ठीक है, इस तरह से। तो कैमरा देखने के बाद में डैशबोर्ड को जो है ये डिस्प्ले जो है ना ये काफ़ी अच्छा लुक दे रही है, इसके लुक को इनहेंस कर रही है बिल्कुल। डिस्प्ले जो है 9 इंच की है, स्मार्ट प्ले प्रो है और यहाँ पर जो टच स्क्रीन है बिल्कुल, साउंड जो है साउंड सेंस पावर्ड बाई जो है आर्कमीज का है और यहाँ पर 4 स्पीकर तो बड़े साउंड के मिल जाते हैं, 2 जो है आपको यहाँ पर ट्यूटर मिल जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है आप इसके अंदर जो है एक सुजुकी का खुद का जो हाई सुजुकी विद बार्गन वोकअप वाला फंक्शन है वो भी यहाँ पर काम करने वाला है, ठीक है। और स्मार्टफोन से अटैच हो ही जाएगा, ठीक है। कॉल अटेंड और आप एंड कर सकते हो और पूरा क्रूज कंट्रोल जो है इसका आपको स्टीयरिंग पे मिल जाता है। स्टीयरिंग भी फुल लोडेड है बिल्कुल, यहाँ पर देखने को मिल रही है, एडवांस है बिल्कुल, नॉर्मल स्टीयरिंग से ज़्यादा अच्छी है यहाँ पर देखने को मिल रहा है आपको, क्योंकि स्टीयरिंग के अंदर देखिए काफ़ी सारे फंक्शंस दे रखे हैं यहाँ पर, ब्लूटूथ वगैरह जो भी है सब कुछ दे रखा है। वहीं पर ओडोमीटर की ओर देखोगे तो यहाँ पर जो है डिस्प्ले कुछ अलग तरह से देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको 20 की स्पीड, 40 की स्पीड, 60 की स्पीड इस तरह से दिखाएगा सामने से। और आपको जो है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है कुछ इस तरह का दिखता है, जहाँ पर आरपीएम और फ्यूल और सारा जो इंडिकेशन है वो यहाँ पे भी दिखाएगा और ऊपर वाली जो हेडअप डिस्प्ले उस पर भी दिखाएगा सेम टू सेम। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर अगर आप आ जाए एसी वाले कंसोल की ओर तो एसी जो है काफ़ी अच्छे प्रॉपर तरीके से इस बार जो है इसमें सेटअप किया गया है, इंस्टॉल किया गया है, जो कि सारे इसके बटन्स वगैरह है जो कि अच्छे से ग्रिपिंग के साथ में इंस्टॉल किया हुआ है। काफ़ी प्रीटी लुक दे रहा है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि कुछ क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह ऑटो किया हुआ है। इसके अलावा एसी का जो ये है थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, प्रीमियम गाड़ी में जैसा होना चाहिए तो वैसा लग रहा है। नीचे आ जाता है गियर नॉब और इसके अलावा आ जाता है यहाँ पर स्लाइडिंग वाला आपका आर्म रेस्ट मिल जाता है। थोड़ा स्लाइडिंग वाला कर दिया गया है लेदर फिनिशिंग के साथ में, तो थोड़ा सा आप आगे तक बढ़ा सकते हो ताकि आपकी आर्म को अच्छे से रेस्ट मिल जाएगा। ग्लो बॉक्स कुछ इस तरह का देखने को मिल रहा है और ओवरऑल देखें तो आपकी जो डैशबोर्ड है गाड़ी का वो कुछ इस तरह से देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहीं पे राइट हैंड साइड अगर डोर की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है ओ के कंट्रोल मिल जाते हैं आपको। ये राउंड वाला जो बटन है, इसके अलावा चारों डोर्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। चारों डोर के कंट्रोल के बाद में यहाँ पर लेदर फिनिशिंग देखिए एक बार, हर डोर के अंदर लेदर, ब्लू कलर का लेदर है जो कि काफ़ी अच्छा, ये टॉप गाड़ी है तो इसके अंदर ब्लू कलर का लेदर की जो है अच्छे से फिनिशिंग की गई है। तो सारे गाड़ी के डोर्स को काफ़ी अच्छा लुक देता है और गाड़ी को ओवरऑल प्रीमियम लुक देता है ये डोर की वजह से। ठीक है, यहाँ पर पियानो फिनिशिंग ब्लैक दी गई है। इसके अलावा इसके अलावा जो है आपको चारों डोर में आपको जो विंडो विंडो कंट्रोल ग्लासेज के लिए अप डाउन का जो एक बटन है वो मिल जाता है आपको। ठीक है, इस तरह से। और आगे जो ये स्पेशल बटन है यहीं पर आपको हिल असिस्ट का मिल जाता है, ऑटो का मिल जाता है और आपको हुड का और व्यू का, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं यहाँ पर। ठीक है, और आपको हेडलाइट जो है वो भी आप यहीं से एडजस्ट कर सकते हो। फ्रंट वाले से निकलते हैं अपन, बैक साइड चलते हैं। बैक साइड में अगर आप देखेंगे तो, तो यहाँ पर जो है मेरे हेडरेस्ट में देखेंगे तो काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। बलेनो के अंदर बॉडी के अंदर कोई चेंजेस नहीं है, जितनी पहले में स्पेस था उतना ही अभी इसमें है। लेकिन ओवरऑल देखें तो तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं बलेनो के अंदर, क्योंकि प्रीमियम हैचबैक गाड़ी है ये वाली। ठीक है, पीछे की साइड का कुछ इस तरह से है, पार्सल ट्रे मिल जाती है आपको। और बैक साइड देखें तो एसी वेंट भी दिया गया है, जो कि एसी वेंट जो है आपकी गाड़ी को जो है थोड़ा सा बैक में बैठने वाले पैसेंजर्स के लिए जो है आराम से आपको एसी की हवा उनको मिल जाएगी और वो यहाँ से लेफ्ट राइट भी कर सकते हैं। इसके अलावा वहाँ उनको जो है यहाँ पर एक पोर्ट और मिल जाता है टाइप सी वाला, बिल्कुल टाइप सी केबल लगा करके वो सीधा जो है अपने मोबाइल को चार्ज कर पाएंगे। ठीक है, और एक यूएसबी पावर मिल जाता है, दोनों तरह से यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं। इस तरह से थोड़ा चेंजेस किया है और प्रीमियम लुक दिया है गाड़ी को। ठीक है, बाहर निकलते हैं गाड़ी के अंदर और बैक साइड से अगर देखें तो कुछ इस तरह से डैशबोर्ड निकलता है। बाहर निकलते हैं गाड़ी के अंदर और अपन देखते हैं यहाँ पर देखिए गाड़ी का जो अब मैं चारों कैमरे बता रहा था, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। गाड़ी के अंदर कैमरा कुछ इस तरह से इंस्टॉल किया गया है। फ्रंट वाला कुछ यहाँ पर ग्रिल्स के नीचे देखेंगे सुजुकी के लोगो है उसके साथ में किया गया है। वहीं पर लेफ्ट हैंड साइड वाला जो है आपको देखने को मिलेगा कि ये भी ओ के नीचे की साइड सेट किया गया है इस तरह का। और ओ जो है बॉडी कलर के साथ में टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं। बैक साइड चलेंगे तो आपको बिल्कुल chrome की जो ये पट्टी दी गई है, बिल्कुल यहाँ से लाइनिंग देखिए बिल्कुल अच्छा है। इसी के अंदर कैमरा फिट किया गया है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है और सुजुकी के लोगों के जस्ट ऊपर है। ठीक है, बूट स्पेस कुछ देखें तो आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आ, बूट को अंदर देखिए काफ़ी काफ़ी अच्छा स्पेस है बूट के अंदर, क्योंकि पहले से अगर देखें तो बूट के अंदर जो है अपन को 318 लीटर का स्पेस मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है। बूट के अंदर काफ़ी अच्छा स्पेस है। और इसके अलावा जो है पीछे से आपको गाड़ी कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी, काफ़ी अच्छी प्रीमियम लुक दे रही है गाड़ी। और ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन आता है, फोर सिलेंडर गाड़ी है ये, 88 पीएचपी की पावर 6000 आरपीएम पे मिल जाती है, 113 एनएम का टॉर्क मिल जाता है 4400 आरपीएम पे। फाइव स्पीड वाली गाड़ी है, ऑटोमेटिक फ्रंट फॉरवर्ड होती है, हैचबैक आती है, बिल्कुल प्रीमियम हैचबैक के अंदर गाड़ी आती है। सैंतीस लीटर का इसका जो है बूट मिल जाता है आपको। इसके अलावा यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि chrome वर्क जो है काफ़ी अच्छे से किया गया है, चारों डोर हैंडल को chrome वर्क किया गया है और ओ आर बी एम जो है वो टर्न इंडिकेटर के साथ में बॉडी कलर में मैच किया गया है उसको। उसके अलावा टेल साइड में जो है chrome का वर्क है काफ़ी अच्छा है और जो डोर्स है उसके साइड में एक देखिए एक अलग से स्टाइल्स में जो है chrome वर्क किया गया है, ये भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे, ठीक है। इसके अलावा जो है एलॉय व्हील देख लीजिए, आर सिक्सटीन के यहाँ पर जो टायर मिल जाते हैं एलॉय व्हील के साथ में, ये भी काफ़ी अच्छा लगा, ठीक है। यहाँ पर और आपको मैं बता दूं स्पॉइलर देखिए काफ़ी अच्छा प्रिटी लुक दे रहा है पीछे की साइड में स्पॉइलर। गाड़ी जो है काफ़ी प्रीमियम है और बिल्कुल यहाँ पर जो है chrome वर्क जो है काफ़ी गाड़ी कंपनी खुद करके दे रही है तो काफ़ी अच्छे से करके दे रही है और बिल्कुल गाड़ी के जो लुक को है इनहेंस करती है। इसके चाहे आप एलॉय की बात कर लीजिए, chrome वर्क की बात कर लीजिए या फिर गाड़ी के एलईडी लाइट्स की बात कर लीजिए। ओवरऑल प्रीमियम हैचबैक गाड़ी के अंदर जाते हैं तो बलेनो सबसे अच्छी गाड़ी आती है, nexa की गाड़ी है और आपको पता है गाड़ी के अंदर फीचर्स को लोड किया गया है 2022 के अंदर। गाड़ी के और किसी मेजरमेंट जैसे गाड़ी की मैन्युफैक्चरिंग या फिर बॉडी, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। बिल्कुल अब बात कर लेते हैं गाड़ी के अपन प्राइस के बारे में कि कितने की पड़ रही है ये और गाड़ी का जो ईएमआई है अगर वो अपन करवाएं तो कितने की पड़ेगी। तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं जयपुर राजस्थान की, क्योंकि मैं जयपुर में रहता हूं तो जयपुर की बात करेंगे अपन, तो अगर बेस मॉडल की बात करें अपन, बेस मॉडल की बात करेंगे तो छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये का इसका बेस मॉडल है और आरटीओ जो है यहाँ पर छियासठ हज़ार रुपये का मिल रहा है और इंश्योरेंस चौंतीस हज़ार, टोटल सात लाख छत्तीस हज़ार रुपये की गाड़ी ऑन रोड पड़ने वाली है अगर आप इस गाड़ी को जो है बेस मॉडल लेते हैं तो। वहीं पर अगर इसके टॉप मॉडल की बात करेंगे, जो कि फीचर्स आपने इसमें देखे हैं वो सारे मिलेंगे आपको टॉप मॉडल में। टॉप मॉडल अल्फा की बात करेंगे अपन, ठीक है, और अल्फा जो है मैनुअल गियर की बात करेंगे तो मैनुअल गियर अल्फा के अंदर बात करें तो आठ लाख निन्यानवे हज़ार रुपये की गाड़ी है, तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये इसके आरटीओ है, तियालीस हज़ार रुपये इंश्योरेंस है, ठीक है। इस तरह से देखें तो टोटल गाड़ी की जो कॉस्ट है वो दस लाख और छत्तीस हज़ार रुपये आती है बिल्कुल, ठीक है। तो इस गाड़ी को अगर आप Loan emi में लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप जो है इस गाड़ी का कुछ पार्ट जो है आप डाउन पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि आप मान लीजिए दस लाख रुपए की गाड़ी है तो बिल्कुल अगर इसके अंदर जाना चाहें आप तो तीन लाख रुपए अगर आप डाउन पेमेंट देते हैं बिल्कुल, तो आपकी गाड़ी का जो है सात सात लाख रुपए यहाँ पर जो है रिमेनिंग अमाउंट बच जाता है। सात लाख रुपए को अगर साढ़े आठ परसेंट एनुअल फीस के हिसाब से अगर देखें और सात साल के लिए ईएमआई बनाएं अपन, तो बिल्कुल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आप जो है बिल्कुल ग्यारह हज़ार रुपये की ईएमआई दे करके इस गाड़ी को अपने नाम पे कर सकते हैं। तो इस गाड़ी के लिए आप nexa के शोरूम पे विजिट करें और आप ज़रूर एक बार अपने आंखों से देखें और इसके देखें कि गाड़ी दस लाख रुपए में लेने लायक है कि नहीं, क्योंकि इसकी दस लाख रुपए में जो है और भी बहुत सी गाड़ियां हैं जो कि आपके बजट के अंदर आ सकती है, जिसके अंदर वेन्यू की बात कर लेते हैं, किया की सोनेट की बात कर लेते हैं, ब्रेजा की बात कर लेते हैं और एक्सयूवी थ्री हंड्रेड की बात कर लेते हैं। ये कुछ प्रीमियम या फिर कॉम्पैक्ट एसयूवी है जो कि आपको इनमें मिल जाएगी। और वहीं पर अगर सेडान की बात करें तो सेडान में भी काफ़ी गाड़ियां हैं जो कि 10 लाख को टच करती है। तो बिल्कुल आप जो है सोच समझ कर कदम उठाइएगा। बलेनो लेनी है तो सिर्फ फीचर्स देख के लेनी है या फिर ये वर्दी भी है, क्योंकि 10 लाख रुपए जा रहे हैं तो क्या 10 लाख रुपए की गाड़ी है? तो आप मुझे कमेंट करें कि वाकई में 10 लाख रुपए में बलेनो लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, अभी इतना ही। Thank you friends.